दोस्तों, अक्सर हम बारिश में पकौड़ा या तली हुई चीज़ें ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, लेकिन बारिश में बहुत ही हेल्दी एक सब्ज़ी भी बनाई जाती है, जिसे कंटोला की सब्ज़ी बोलते हैं। तो आज जो हम कंटोला की सब्ज़ी बनाएँगे, इसे हम मेरे मतलब गुजराती तरीके से बनाएँगे और ये खाने में बहुत ही मज़ेदार बनेगी तो सब इसे खाना पसंद करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना झटपट बनने वाली कंटोला की बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी। कंटोला की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला बना करके तैयार करेंगे। तो इसके लिए मिक्सी जार में वन थर्ड कप भुनी हुई मूंगफली लेंगे, जिसके मैंने छिलके निकाल लिए थे। अब उसी के साथ दो टेबलस्पून नारियल का बूरा भी ऐड करेंगे। डेढ़ टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। एक टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर, एक टेबलस्पून कसूरी मेथी, एक टेबलस्पून चीनी, नमक स्वादानुसार ऐड करेंगे। और यहाँ पर हम सिर्फ़ मसाले के जितना ही नमक ऐड करेंगे तो इन सभी सामग्री को दरदरा पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमारा मसाला रेडी है और इसे हमने बिल्कुल पाउडर की तरह नहीं पीसा है, थोड़ा सा दरदरा ही रखा है। तो इसे हम एक मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे। अब उसी के साथ डेढ़ टेबलस्पून सफ़ेद वाले तिल भी ऐड करेंगे और डेढ़ टीस्पून जितना तेल ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारा सब्ज़ी बनाने के लिए मसाला रेडी है। आप इस मसाले का कोई भी भरवा सब्ज़ी बनाने के लिए यूज़ कर सकते हो। अब मैंने यहाँ पर 250 ग्राम कंटोला लिया है और ये कंटोला अभी सीज़न है, फिर भी काफ़ी महँगे मिल रहे हैं। तो हमारे यहाँ पर ये 280 के किलो मिल रहे हैं। आपके यहाँ पर क्या भाव मिल रहे हैं वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम कंटोला लिया है और इसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। कंटोला को अच्छे से साफ़ करना ज़रूरी है क्योंकि उसमें कांटे जैसे होते हैं तो इसमें मिट्टी वगैरह सब लगा रहता है तो इसे अच्छे से धोना बहुत ही ज़रूरी है। और साथ ही साथ मैंने एक शिमला मिर्च और एक टमाटर भी लिया है। तो मैंने यहाँ पर इस तरह के छोटे आकार के कंटोला लिया है। आप चाहे तो बड़े आकार के जो कंटोला आता है वो भी यूज़ कर सकते हो। तो कंटोला को काटने पर यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें बीज नहीं है और हमें ऐसे ही कंटोला चाहिए, क्योंकि अगर कड़क वाले बीज होंगे तो सब्ज़ी इतनी अच्छी नहीं बनेगी। तो अब हम कंटोला को काट लेंगे। तो कंटोला का जो आगे और पीछे का थोड़ा सा हिस्सा है उसे हम निकाल देंगे। और मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ उसी तरह से हम पतले और लंबे आकार में इसे काट लेंगे। तो समान विधि से मैंने यहाँ पर सभी कंटोला को कट कर लिया है और शिमला मिर्च और टमाटर को भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब हम सब्ज़ी बनाने की शुरुआत करेंगे। तो पैन में डेढ़ टेबल स्पून जितना तेल गर्म करने के लिए रखेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब डेढ़ टीस्पून राई जीरा डालकर चटकने देंगे। आधी टीस्पून हींग भी डाल देंगे और हमने जो कंटोला को काट कर रखा था, वो सारे के सारे इसमें ऐड करेंगे। और स्वादानुसार नमक और वन फोर्थ टीस्पून जितना हल्दी पाउडर भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट धीमी आंच पर पकने देंगे और बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। तो तीन मिनट के बाद कंटोला थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है, लेकिन अभी ये पूरी तरह से पका नहीं है। तो यहाँ पर हम दो टेबलस्पून जितना पानी ऐड करेंगे और फिर से इसे ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट पकने देंगे और गैस की आंच बिल्कुल धीमी रखेंगे। आठ से दस मिनट पकने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंटोला सॉफ्ट हो गया है। तो अब उसी के साथ हम टमाटर और शिमला मिर्च भी ऐड करेंगे और आधी टीस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और टमाटर और शिमला मिर्च जितना नमक भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे ढक्कन लगाकर एक से दो मिनट या फिर टमाटर और कैप्सिकम थोड़े से सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो हमने जो मसाला बनाया था वो सारा का सारा इस तरह से सब्जी के ऊपर डाल देंगे। और अब इसे बिल्कुल मिलाना नहीं है तो मसाला ऐड करने के बाद हम इसे ढक्कन लगाकर एक से दो मिनट फिर से पका लेंगे। और दो मिनट के बाद थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड करेंगे और आधा नींबू निचोड़ेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारी थोड़ी सी खट्टी, थोड़ी सी मीठी कंटोला की सब्ज़ी रेडी है। और सच में दोस्तों, इस तरह से बनाई गई सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार लगती है और सब इसे खाना पसंद करेंगे। देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनी है और इस तरह की सब्ज़ी अगर गर्मा गर्म फुल्का के साथ मिल जाए तो हमें और कुछ चाहिए ही नहीं। तो सर्विंग प्लेट में हम सब्ज़ी निकाल लेंगे और हरा धनिया से गार्निश करेंगे। सच में दोस्तों, ये सब्ज़ी बनाने में जितनी आसान है, खाने में उतनी ही मज़ेदार। तो इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अभी तक आपने Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ही आसान सी रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो को LIKE, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।